हेलो बच्चों, कैसे हो? आपने बोला था ना कि आपको डरावनी कहानी सुननी है। देखा, आ गई मैं आपको डराने।
नो ऐसे नहीं करते। छोटे बच्चों को नहीं डराते। ये गलत बात है। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो आप लोगों से हमने जो सजेशंस लिए थे, उसके बेसिस पर हमने अपने स्टोरी सेशन में कुछ चेंजेस किए हैं। सो, चेंजेस ये हैं कि आज हम कहानी आपको सिर्फ़ सुनाएँगे नहीं पिक्चर्स भी दिखाएँगे। और उसके अलावा आपके सजेशंस थे कि आपको स्केरी एंड फेरी वाली स्टोरी सुननी है। तो आज की जो कहानी है वो थोड़ी सी स्केरी भी है और फेरी की भी है। तो मज़ा आएगा सुनते हैं फिर। हम्म? तो एक समय की बात है एक जगह पर आमने सामने दो किंगडम्स थे। एक किंगडम ऐसा था जिसमें आपके हमारे जैसे लोग रहते थे और उनका एक लालची राजा रहता था। और उसके सामने वाले किंगडम में वाओ, बहुत सारी तरह के खूबसूरत, अजीब, विचित्र तरह के जीव जंतु रहते थे। और वो जगह मैजिकल थी। हाँ मैजिकल यानी कि जादू भरी। एक जादू भरा किंगडम जहाँ किसी राजा की ज़रूरत नहीं थी और सब लोग अपनी मर्ज़ी से खुले में आज़ादी से एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते थे। यस वहाँ छोटी छोटी फेरीज रहती थी, उड़ने वाले एनिमल्स रहते थे। तो एक तरह से वो जगह बहुत खूबसूरत और बहुत सुंदर थी। लेकिन उसके सामने वाले किंगडम में जो राजा रहता था, उसे ऐसी मैजिकल किंगडम अपने आसपास बिल्कुल पसंद नहीं थी, क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि कहीं किसी दिन ये अपने जादू से, अपने मैजिक से मेरे राज्य पर ही कब्जा ना कर लें। इसलिए वो हमेशा कोशिश करता रहता था कि किस तरीके से वो उस मैजिकल किंगडम को बर्बाद कर दे, ख़त्म कर दे, ताकि फिर वो आराम से वहाँ रह सके। उस मैजिकल किंगडम में एक बहुत प्यारी छोटी सी फेरी रहती थी, जिसका नाम था MELEFICENT. हम्म MALEFICENT. MALEFICENT छोटी थी, छोटी मतलब दस बारह साल की, जैसे फिफ्थ सिक्स्थ के बच्चे होते हैं उतनी।
MALEFICENT की खास बात ये थी कि उसके पास दो बड़े बड़े विंग्स थे जो बहुत मज़बूत और बहुत ताकतवर थे और उनकी वजह से वो कितना भी ऊपर उड़ सकती थी। और जब वो अपने पंखों को ज़ोर से हिलाती थी तो उसके फोर्स से कोई बहुत दूर जाकर भी गिर सकता था। तो तो, तो MALEFICENT उस जंगल के सब जीव जंतुओं के साथ बहुत प्यार से मिलजुल कर रहती थी। एक तरह से ये कह सकते हैं कि वो उन सब की लीडर जैसी थी। हाँ, हर दिन सुबह उठकर वो पूरे जंगल का एक चक्कर लगाती थी और ये देखती थी कि सब कुछ सब जगह ठीक ठाक है या नहीं। एक सुबह को जब वो उठकर जंगल का चक्कर लगा रही थी, तब उसने देखा कि एक जगह पर बहुत सारे पेड़ पौधे और जानवर इकट्ठा हैं और आपस में कुछ बात कर रहे हैं। उसने वो नीचे गई और उसने उनसे पूछा कि क्या हुआ, तो उन्होंने बताया कि जंगल में एक चोर आया है। हाँ, सामने वाली किंगडम से एक चोर आया है जो पता नहीं यहाँ से क्या चुरा कर ले जा रहा है। तो MALEFICENT को जैसे ही पता चला वो जल्दी से उड़कर गई और उसने देखा कि एक जगह पेड़ के पीछे कोई छुपा हुआ है और वहाँ के जो जादुई पेड़ थे वो हाथ में बड़े-बड़े डंडे लेकर उसकी पिटाई करने के लिए तैयार खड़े थे। तो MALEFICENT ने उन्हें रोका और ज़ोर से डांट कर बोला, जो कोई भी वहाँ छुपा हुआ है बाहर निकलो, पहले हमें ये बताओ कि तुमने क्या चुराया है, क्योंकि अगर तुमने कुछ बहुत बड़ी चीज़ नहीं चुराई है तो तुम्हें पनिशमेंट नहीं मिलेगी, इसलिए आराम से बाहर आओ और बताओ अपने बारे में। तो उस पेड़ के पीछे से एक लड़का बाहर आया
और उसने बताया कि उसका नाम स्टेफन है और वो वहाँ चोरी करने नहीं आया था, वो तो वैसे ही घूमने आया था। तो वहाँ उसने देखा कि नदी के पास एक पत्थर है जो उसे बहुत अच्छा लगा, इसलिए उसने उठा लिया। कि MALEFICENT ने उससे वो पत्थर लिया और वापस पानी में फेंक दिया। उसने कहा कि इस जंगल से कोई भी एक भी चीज़ बाहर नहीं ले जा सकता, इसलिए बेहतर यही होगा कि वो यहाँ से वापस चला जाए। जब वो वापस जाने लगा तो MALEFICENT ने उसे कहा कि तुम्हें यहाँ वापस नहीं आना चाहिए क्योंकि ये जगह तुम्हारे लिए सेफ़ नहीं है। उस लड़के ने बोला और अगर मैं यहाँ फिर भी वापस आऊँ तो क्या तुम मुझे मिलोगी? तो MELEFICENT ने कहा, मैं तो यहीं रहती हूँ। तो कुछ दिन के बाद वो लड़का फिर से वहाँ वापस आया, पर कुछ चुराने नहीं, वो MELEFICENT से मिलने आया था, बस ऐसे ही। आप जब आपस में वो दोनों बातें करने लगे तो उन्हें पता चला कि दोनों के ही माँ-बाप नहीं थे, वो दोनों ही अकेले रहते थे। तो स्टेफन ने MELEFICENT को दूर से कैसल दिखाते हुए कहा, देखना एक दिन मैं उस कैसल में रहूँगा। तो MELEFICENT ने उससे पूछा कि तुम अभी कहाँ रहते हो? उसने कहा, अभी तो मैं बान में रहता हूँ, हम्म, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि मैं एक दिन उस कैसल में ज़रूर रहूँगा। तो धीरे-धीरे समय बीतता गया और वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त मिल बन गए। स्टेफन अक्सर जंगल में, अ, MELEFICENT से मिलने आता था, दोनों मिलकर खूब खेलते थे और मस्ती करते थे। इस तरह कुछ साल बीत गए। फिर धीरे-धीरे स्टेफन ने वहाँ आना बंद कर दिया। MELEFICENT कई बार उसका इंतज़ार करती रहती थी, पर वो नहीं आया। तो धीरे-धीरे MELEFICENT ने भी उसका इंतज़ार करना छोड़ दिया। अब MELEFICENT बड़ी हो गई थी और ज़्यादा ताकतवर भी। तो जब सामने वाली किंगडम के राजा को ये पता चला कि जंगल में एक बहुत पावरफुल फेरी है जो कि उसके लिए ख़तरा हो सकती है, तो राजा ने सोचा कि क्यों ना जंगल पर हमला कर दिया जाए और ज-, वहाँ के सारे जानवरों को और उस फेरी को भी मार दिया जाए। तो उसने अपनी सेना तैयार की और अपनी सेना को लेकर उन पर हमला करने के लिए चल पड़ा। जैसे ही MELEFICENT को पता चला कि वहाँ पर हमला होने वाला है, तो वो जल्दी से उड़कर गई और उस सेना के सामने जाकर अकेले खड़ी हो गई और उसने राजा से कहा, यहाँ से आगे आने की जुर्रत मत करना। राजा ने कहा, मैं तुम जैसे बेकार से क्रिएचर की बात नहीं सुनता, तुम मेरी बात सुनो क्योंकि मैं राजा हूँ। तो MELEFICENT ने कहा, तुम मेरे लिए राजा नहीं हो, इसलिए मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ से आगे बढ़ने की कोशिश मत करना। पर राजा ने उसकी बात नहीं सुनी और उसने अपने सैनिकों से बोला कि हमले के लिए आगे बढ़ो। अब MELEFICENT को बहुत गुस्सा आया और उसने ज़ोर से चिल्लाकर कहा, मेरी मदद के लिए आगे आओ। और जैसे ही उसने ये बात कही, ज़मीन के अंदर से और जंगल के अंदर से खूब सारे मज़बूत पेड़ मॉन्स्टर बनकर आए और उन सैनिकों पर हमला कर दिया। और MELEFICENT ने खुद अपने इतने मज़बूत पंखों से सब सैनिकों को, बहुत सारे सैनिकों को गिरा दिया, घायल कर दिया और थोड़ी ही देर में उसने राजा को भी नीचे ज़मीन पर गिरा दिया और उस पर इतनी ज़ोर से हमला किया कि वो, कि उसे बहुत चोट लगी और वो नीचे ज़मीन पर गिर गया। जैसे ही राजा नीचे गिरा तो सारे सैनिक डर के मारे भागने लगे। बच्चों, क्योंकि जब भी कहीं पर भी राजा लड़ाई के लिए जाता था तो सैनिकों को ये पता होता था कि अगर राजा हारने वाला है तो उन्हें वहाँ से वापस चले जाना है। तो इसलिए जब उन्हें ऐसा लगा कि राजा तो खुद ही गिर गया है, मतलब राजा नहीं जीत पाएगा, तो वे सब के सब वापस अपने किंगडम की तरफ भागते हुए चले गए। तो इस तरह से MELEFICENT ने अपने जंगल के मैजिकल क्रिएचर्स के साथ मिलके राजा को और उसकी सेना को हरा दिया। अब राजा को बहुत चोट लगी थी, वो तो बिस्तर पर पड़ गया। बहुत दिनों तक इलाज करने के बाद भी उसके ठीक होने की कोई उम्मीद नहीं थी। जब सब तरह के वैद्य, डॉक्टर ने सबने उम्मीद छोड़ दी और जब राजा को खुद भी ये लगा कि शायद वो मरने वाला है, तो उसने अपने सैनिकों से, अपने मंत्रियों से, सबको बुलाकर ये कहा, सबसे ये कहा कि जो भी, जो भी MELEFICENT को मारकर मेरे पास लेकर आएगा, मैं उसे इस किंगडम का राजा बना दूँगा। उसकी सेना में एक सोल्जर था जो इस बात को बहुत ध्यान से सुन रहा था, और जानते हो वो कौन था? स्टेफन। हाँ, इसीलिए उसने MELEFICENT के पास जाना बंद कर दिया था, क्योंकि वो सेना में भर्ती हो गया था। और वो सेना में सिर्फ इसीलिए भर्ती हुआ था क्योंकि वो एक दिन उस कैसल के अंदर रहना चाहता था। अब कैसल के अंदर तो वो आ गया, पर जैसे ही राजा ने ये कहा कि जो MELEFICENT को मारेगा उसे वो राजा बना देगा, तो स्टेफन को लगा कि इससे अच्छा मौका तो उसे और नहीं मिलेगा। इसलिए अगले ही दिन वो MELEFICENT से मिलने गया। जब MELEFICENT ने उससे पूछा कि वो इतने दिन क्यों नहीं, इतने समय तक क्यों नहीं आया था उससे मिलने के लिए, तो उसने बोला कि वो किसी काम में बिज़ी था इसलिए वो नहीं आ पाया। तो फिर वो दोनों वहाँ बैठकर बहुत देर तक बात करते रहे और धीरे-धीरे स्टेफन ने MELEFICENT को ये विश्वास दिलाया कि वो उसका सच्चा दोस्त है और वो कभी भी उसका बुरा नहीं चाहता, इसलिए वो उसे समझाने आया है कि वो राजा से हार मान ले और आपस में दोस्ती कर ले, नहीं तो वो लोग उसे मार डालेंगे।
तो MELEFICENT ने कहा कि उसे किसी से भी डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब तक जंगल के सारे लोग उसके साथ, जंगल के सारे क्रिएचर्स उसके साथ हैं, तब तक वो किसी से हार नहीं सकती। तो इस तरह बात करते करते रात हो गई और स्टेफन ने कहा कि अब रात हो गई है, मैं यहीं सो जाता हूँ, मैं सुबह वापस चला जाऊँगा। जब दोनों सो गए तो स्टेफन, जब दोनों सो गए तो स्टेफन रात को उठा और उसने अपने बैग से चाकू निकाला, क्योंकि वो तो वहाँ MELEFICENT को मारने आया था और जब वो MELEFICENT को मारेगा तभी तो उसे राजा बनाया जाएगा। पर अचानक से उसके हाथ रुक गए, शायद इसलिए क्योंकि वो उसकी दोस्त थी, क्योंकि वो उसे अपना दोस्त मानती थी। तो उसे एक आइडिया आया, उसे याद आया कि बचपन में जब एक बार वो MELEFICENT के साथ खेल रहा था तो उसके हाथ में उसने जो लोहे की अंगूठी पहनी हुई थी उसको छूते ही MELEFICENT को बहुत परेशानी हुई थी, क्योंकि उसने बताया था कि फेरीज लोहे से जल जाती हैं। तो इसलिए स्टेफन ने उसे मारने की बजाय धीरे-धीरे लोहे के चाकू से उसके दोनों पंखों को जलाकर काट लिया और उन्हें अपने साथ लेकर राजा के पास चला गया। वहाँ जाकर जब उसने राजा को वो पंख दिखाए तो राजा को ये विश्वास हो गया कि MELEFICENT मर चुकी है, और क्योंकि उसने अपना काम पूरा किया था, क्योंकि उसने वादा पूरा किया था, इसलिए राजा ने स्टेफन को वहाँ का राजा बना दिया। और उधर जब अगली सुबह को जब MELEFICENT उठी तो उसे बहुत बहुत ज़्यादा दर्द हुआ। तब उसने महसूस किया कि उसके पंख तो गायब हैं, और जब उसने देखा कि स्टेफन वहाँ नहीं है तो उसे पक्का विश्वास हो गया कि उसके पंख स्टेफन ही लेकर गया है। उसे बहुत गुस्सा आया, पर उस वक्त क्योंकि वो कमज़ोर थी और वो कुछ नहीं कर सकती थी, इसलिए वो धीरे-धीरे उठी और उसने अपने पास रखी हुई एक छोटी सी लकड़ी उठाई और उसे अपने जादू से एक बहुत बड़ा सेप्टर बना लिया। सेप्टर जानते हो बच्चों क्या होता है? सेप्टर मतलब मैजिक वैंड, जो, अ, MELEFICENT ने सेप्टर को बनाया और उसके सहारे से वो खड़ी हो गई। उसके बाद वो धीरे-धीरे चलकर गई और उसने सामने से कैसल को देखा तो उसे पता चल गया कि स्टेफन वहाँ इतने समय के बाद सिर्फ इसीलिए ही आया था क्योंकि वो राजा को खुश करना चाहता था, और उसे याद आया कि स्टेफन ने बोला था कि वो एक दिन उस कैसल में रहेगा। अब MELEFICENT को बहुत बहुत गुस्सा आया, बहुत गुस्सा आया और वो सोचने लगी कि वो स्टेफन से कैसे बदला ले। अब MELEFICENT और ज़्यादा उदास रहने लगी थी। एक दिन यूँ ही घूमते घूमते MELEFICENT ने देखा एक कौए को एक शिकारी ने अपने नेट में पकड़ रखा है और वो उसे मारने की कोशिश कर रहा है। तो MELEFICENT ने उसे बचाने के लिए जादू से एक, जादू से उसे एक आदमी बना दिया और जैसे ही वो आदमी बना तो शिकारी डरकर वहाँ से भाग गया।
और जब वो आदमी खड़ा हुआ तो उसने देखा कि अरे, वो तो कौवे से आदमी बन चुका है। तो MELEFICENT ने उसे बताया कि उसने उसे बचाया है। तो उस आदमी ने यानी कि कौवे ने उसे thank you बोला। तो MELEFICENT ने बोला कि मुझे तुम्हारा thank you नहीं चाहिए, मैंने तुम्हें बचाया है, इसके बदले में तुम्हें मेरे लिए कुछ करना पड़ेगा। तो उसने पूछा कि क्या करना पड़ेगा? तो MELEFICENT ने बोला तुम्हें मेरे विंग्स बनना पड़ेगा, यानी कि तुम कभी भी अपनी मर्ज़ी से कौवा बन सकते हो और अपनी मर्ज़ी से आदमी बन सकते हो। इसलिए जब मैं तुम्हें कहूँगी तब तुम कौवा बनकर उड़कर जाओगे और सामने वाले किंगडम में क्या हो रहा है वो देखकर मुझे बताओगे। तो उस आदमी या कौवे ने बोला कि क्योंकि आपने मेरी जान बचाई है तो मैं पूरी लाइफ के लिए आपका सर्वेंट हूँ और आप जो कहेंगी मैं आपकी बात मानूँगा। तो अब MELEFICENT कुछ कुछ समय के बाद उस कौवे को दूसरे किंगडम में भेजती थी और ये पता करवाती थी कि वहाँ पर क्या हो रहा है। तो कुछ समय के बाद उस कौवे ने MELEFICENT को बताया कि किंग स्टेफन ने शादी कर ली है और उसके कुछ समय के बाद उसे पता चला कि किंग स्टेफन की एक बहुत प्यारी सी बेटी हुई है। तो अब क्योंकि किंगडम में प्रिंसेस आई है तो इसलिए उसको देखने के लिए और उसके welcome के लिए बहुत बड़ा फंक्शन ऑर्गेनाइज़ किया गया और उस फंक्शन में बहुत सारे लोग आए, बहुत सारे लोगों को इनवाइट किया गया। अब मैजिकल किंगडम से थ्री स्मॉल फेरीज जो बहुत अच्छी थी वो तीनों उस प्रिंसेस को देखने के लिए गई और उन्होंने सोचा कि हम अपनी मैजिकल पावर से प्रिंसेस को बहुत अच्छे अच्छे विशेस देंगे, ब्लेसिंग्स देंगे, जिससे कि वो और अच्छी बन जाए। तो वो तीनों वहाँ पर गए और उन्होंने किंग स्टेफन से कहा कि हम आपकी प्रिंसेस को ब्लेसिंग्स देने के लिए आए हैं, तो आप प्लीज़ हमें अलाउ कर दीजिए। तो किंग स्टेफन ने उन्हें अलाउ कर दिया। उसके बाद पहली फेरी ने, अ, प्रिंसेस से कहा कि हमेशा खूबसूरत रहने का वरदान देती हूँ। उसके बाद दूसरी फेरी आई, उसने बोला कि मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि तुम हमेशा खुश रहोगी, हमेशा खुश रहोगी, कभी उदास नहीं होगी। और जैसे ही तीसरी फेरी उसको वरदान देने वाली थी, अपनी ब्लेसिंग्स देने वाली थी, तभी वहाँ पर MELEFICENT आ जाती है अपने क्रो के साथ। सब MELEFICENT को देखकर डर जाते हैं और पीछे हो जाता है, पीछे हो जाते हैं। किंग स्टेफन भी MELEFICENT को देखकर घबरा जाता है। MELEFICENT आगे आकर बोलती है, हम्म, तो आपके घर में प्रिंसेस आई है, बहुत बढ़िया। मैंने सोचा मैं भी अपनी ब्लेसिंग्स दे दूं। तो किंग स्टेफन को पता था कि MELEFICENT तो कुछ अच्छी ब्लेसिंग नहीं देगी, इसलिए वो MELEFICENT को सॉरी बोलने लगा। उसने बोला, नहीं प्लीज़ मेरी बेटी के साथ कुछ मत करना, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ। लेकिन MELEFICENT कहाँ सुनने वाली थी, क्योंकि वो तो इतने सालों से बदला लेने का इंतज़ार कर रही थी। वो प्रिंसेस के पास जाती है और बोलती है, आज मैं ये श्राप देती हूँ कि जिस दिन इस प्रिंसेस का सिक्सटीन्थ बर्थडे होगा, उस दिन ये अपनी उंगली एक सुई से चुभाएगी और हमेशा के लिए गहरी नींद में सो जाएगी, ऐसी नींद जिससे ये कभी नहीं उठेगी और इस श्राप को कोई नहीं बदल सकता। जैसे ही उसने ये श्राप दिया, सब लोग घबरा गए, सब डर गए। स्टेफन दोनों हाथ जोड़कर, अ, MELEFICENT से माफ़ी मांगने लगा। उसने कहा, MELEFICENT प्लीज़, मैंने तुम्हारे साथ जो गलत किया उसकी सज़ा मेरी बेटी को मत दो, प्लीज़ प्लीज़ मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ। जब उसने बहुत बार MELEFICENT को प्लीज़ प्लीज़ बोला, रिक्वेस्ट किया, और जब MELEFICENT ने प्रिंसेस की तरफ देखा तो वो इतनी क्यूट लग रही थी, इतनी स्वीट सी थी कि उसे देखकर MELEFICENT को उस पर दया आ गई और उसने कहा, ठीक है, इसकी ये नींद सिर्फ तभी टूट सकती है जब कोई इसका सच्चा दोस्त इसे छुएगा। और ऐसा कहकर MELEFICENT वहाँ से चली जाती है। तो बच्चों, यहाँ पर हम ख़त्म करेंगे अपनी स्टोरी थ्री का पार्ट वन। और अब आप सोचते रहिए कि आगे क्या हुआ होगा, और हम यहाँ ख़त्म करते हैं अपनी स्टोरी थ्री का पार्ट वन। पार्ट टू के लिए मिलेंगे नेक्स्ट सैटरडे को। तब तक बाय बाय।